नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों मैं हूँ आपका होश शेफ धिरज आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन पाँच टिप्स की जो कि आपकी जमेटो की फूड रेटिंग की जो की स्टार्स आपको वहां पर मिलते हैं उसको कैसे आप इंप्रूव करें जब भी आप कहीं से और करते हैं अप उस रेस्टरंड को वहां पर आप कुछ स्टार्स देते हैं वन स्टार टू स्टार या फाइव स्टार जो भी हो वो किस तरीके से वर्क क कर सकते हैं यहाँ पे 5 points मैं बता रहा हूँ जिनकों कि आपको आसानी से मैं समझाने के कोशिश करूँगा ताकि आप उनको समझ पाओ इसके अलाबा मेरी cloud kitchen की playlist है अगर आप मेरे channel पे पहली बार नहीं है तो जिसमें कि आप more 100 plus videos से भी ज्यादा आपको मिल जाएंगी जो कि हमारी food business से related है especially cloud kitchen से related है आप उने जाके देखेगा आपको आपके cloud kitchen को या किसी भी food business को run करने में काफी help हो जाएगी इसके अलाबा मेरे paid programs भी होते हैं जिनके के लिए आप मुझे वर्टसप पे हो चाहता है कि उसे ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा और जल्दी से जल्दी अच्छी quantity में और अच्छे समय में मतलब कि कम समय में खाना मिल जाए तो अगर आप अपने जो food preparation का time है वो कम रखते हैं app के अंदर तो customer को आप से order करने में सहुलियत होती है और यह जमैटो का भी algorithm है अगर आपकी आपकी जो preparation timing है वो कम है और आप सही समय पे क्योंकि वो timing के अंदर ही अगर आप लोग सर्व कर पाते हो तो जमैटो के repeats order भी आपको आते हैं और यहाँ पे जो ratings है वो भी आपकी बढ़ती है तो कोशिश कीजी गया कि आप लोग अपने जो preparation time को वो कम से कम रखे दूसरा यहाँ पे point आजाता है हमारा safety और hyzine का जमैटो के खुद के guidelines हैं अगर आप जमैटो का app यूज करे होंगे अगर आप उन guideline का follow कर रहे हैं उन guideline का पालन कर रहे हैं और वहाँ पे वो reflect करता है आपके restaurant पे आपके cloud kitchen में जो की customer को नजर आता है और यहाँ पे वो भी एक major role play करता है आपकी restaurant के जो stars की या ratings को बढ़ाने के लिए तो आपको अपने जो guideline है वो proper follow करने हैं यहाँ पे तीसरा यहाँ पे आजाता है हमारे special instruction का आपको हमेशा जो भी customer द्वारा special instruction दिये गए हैं जैसे कि मान लीजिए कि मुझे यह spices चाहिए, capsicum avoid करें, onion avoid करें उन instruction को properly समझना चाहिए और उनके अनुसार ही आपको अपने खाने को prepare करना चाहिए क्योंकि वो special instruction है हो सकता है कि किसी customer को उस चीज़ से allergy हो और वो नहीं चाहता है कि वो खाए और बिमार पड़ जाए पर अगर वहीं अगर आप उसको वो चीज़े avoid नहीं करते हो या गलती से वो चीज़े देते हो या फिर आप जो special instruction पर कभी ध्यान ही नहीं देते हो तो customer कभी भी आपके लिए एक अच्छी rating नहीं देगा कभी भी एक अच्छा feedback नहीं देगा तो यहाँ पर जो भी special instruction मिल रहे हैं customer के द्वारा आपको उनका ध्यान रखना है चौटा यहाँ पर आता है हमारी packaging का आपको कोशिश करनी है कि आपकी packaging attractive होनी चाहिए और यह भी ध्यान रखना है कि आपको कम से कम जब आप अपनी packaging कर रहे हो और specially कोई भी liquid item हो तो liquid item और lid के बीच में कुछ gap जरूर छोड़ना है यह ना हो कि आप customer को जादा देना चाहते और आप लबा लब उसको भर दे रहे हैं और बाद में वो सारी की सारी चीज़े spill हो रही है च्योंकि जब भी आप extra quantity देनी कोशिश करते हूँ specially हमारे जो liquid वाले item होते हैं तो वो गिर जाते हैं क्योंकि जो tomato का rider है वो लेके जाता है और आपका खाना spill करता है तो कोशिश क देजेगा कि कुछ ना कुछ space lid और food के बीच में होना चाहिए आप at least इतनी जगे छोड़ सकते हैं अपने lid में और खाने के बीच में और उसके उपर से आपको अपनी टेप या फिर जमैटो की टेप ज़रूर लगानी है ताकि खाना सुरक्सी धंग से आपके customer के पास क्योंकि जब भी आप किसी भी customer के questions का query का feedback का answer करते हैं तो customer को लगता है कि यह लोग मेरी care कर रहे हैं और मेरे बारे में सोच रहे है feedback चाहे खराब भी हो पर आपको उनको महाँ पर apology मांगनी है और कोशिश कर दी है कि आप उनको किसी एक चीज दूसरी चीज महाँ पर प्र आगे बढ़ गई है और आपके पास order की संक्या बढ़ गई है कुछ भी questions हो comments हो मुझे निसी लिखेगा मुझे आप WhatsApp पर भी contact कर सकते हैं फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए जैंद